Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो गाइस, ये इस ड्रामा के Explanation का पार्ट नंबर टू है। अगर अभी तक आप लोगों ने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो पहले वो देख लीजिए, सो that कहानी आपको अच्छे से समझ में आए। साथ ही दोस्तों, अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक किए बिना मत जाइएगा। सो आज के कुछ टॉप कमेंट्स हैं नेहा यदुवंशी, सिंगल डेविल और लव सॉन्ग के। सो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था लूजियाओ तियानजू के कमरे में था कुछ एविडेंस ढूंढने के लिए, लेकिन उसी समय तियानजू वहां पे पहुंच जाता है और उसे शक हो जाता है कि लूजियाओ इसी कमरे में है। वो लूजियाओ के पास पहुंचने ही वाला था कि पीछे से जिया आ जाती है और उसे रोक देती है। अब जिया तियानजू को बाहर ले जाने के लिए उसके सामने बहुत क्यूट एक्ट करने लगती है, तो तियानजू भी मान जाता है और वहां से चले जाते हैं ये दोनों। इनके जाने के बाद लूजियाओ बाहर आ जाता है। अब जिया और लूजियाओ जिया के घर पे बैठ के जितने भी एविडेंस और इन्फॉर्मेशन इन्हें मिली थी उसे सर्च कर रहे थे। वहीं पीछे खड़ी आंट फैंग इन्हें घूर घूर के देख रही थी। अब लूजियाओ को जब कुछ एविडेंस मिलते हैं तियानजू के खिलाफ तो उसे समझ में नहीं आता कि जिया को कैसे पता कि तियानजू घपला कर रहा है कंपनी में। खैर फिर भी वो जिया को इन्फॉर्म करता है कि उसे कुछ एविडेंस मिले हैं। जिया जब वो एविडेंस देखती है तो वो पूरे एविडेंस नहीं थे, तो वो अपने अंकल को कॉल करती है उसके खिलाफ पूरे एविडेंस ढूंढने के लिए। वहीं दूसरी तरफ इस तियानजू को मैसेज आता है जो कि आंट फैंग ने किया था और उन्होंने सारी चीज़ें बता दी थी कि लूजिया और जिया मिलकर के तुम्हारे खिलाफ एविडेंस ढूंढ रहे हैं। अब ये तियानजू तो कुछ ज़्यादा ही खुश होने लगता है। उसके बाद हमें जिया और लूजिया को दिखाया जाता है जो दोनों अभी भी एविडेंस को सर्च कर रहे थे और ऐसा करते वक्त जिया को नींद आने लगती है तो जिया का सिर गिरने लगता है, लेकिन लूजिया उसका सिर गिरने से रोक लेता है और बड़े ही प्यार से अपने कंधे पे रख के उसके बाल हटाने लगता है। कुछ देर बाद वो उसे गोदी में उठा करके उसके बेडरूम में छोड़ने के लिए जाता है। वहां जा करके वो जिया को उसके बेड पे लिटाता है। अब जिया इतनी ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी कि दो मिनट के लिए तो लूजियाओ भूल जाता है कि वो किस मोटिव से यहाँ आया है और वो जिया को किस करने के लिए जाने ही वाला था कि जिया फेस टर्न कर लेती है। उसके बाद लूजियाओ भी अपने आप को समझाता है और वहाँ से जाने लगता है। वो मिस्टर जियान जो कि जिया के फादर हैं उनकी पिक्चर देखता है और कहता है कि मुझे इनका स्टडी रूम चेक करना होगा। अब वो मिस्टर जियान के स्टडी रूम में था, उसे चेक कर रहा था। वहाँ पे उसे उसके फादर की एक पिक्चर मिलती है जिस पिक्चर में से एक पर्सन गायब था। लूजियाओ बोलता है पूरी जिंदगी मैंने आंसू बहाए हैं ये जानने के लिए कि मेरे फादर की कोई गलती थी या फिर वो एक मर्डर था। अब आगे नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है। जिया ने सारी सच्चाई जाकर के अपने फादर को बता दी थी कि तियानजू हमारी कंपनी के साथ बहुत बड़ी चीटिंग कर रहा है। उसके फादर भी बहुत ज़्यादा गुस्से में आ चुके थे और जिया से बोलते हैं कि ये वाली बात तुम किसी को मत बताना, आज मैं डायरेक्टर्स की मीटिंग बुला करके तियानजू को डिसमिस कराता हूँ। लेकिन जब ये दोनों बाप बेटी बात कर रहे थे तो उस रूम में आंट फैंग भी मौजूद थी और हम ये सब जान चुके हैं कि आंट फैंग तियानजू की खबरी है। वो तियानजू को मैसेज कर देती हैं कि आज तुम्हारे खिलाफ ये सारी चीज़ें होने वाली हैं। अब जिया के फादर यहाँ से कंपनी जाने वाले थे। वो जिया से कह के जाते हैं तुम घर से बाहर नहीं निकलोगी, आज तुम घर में ही रहोगी। अब जिया घर में बैठी हुई थी और बहुत परेशान थी कि तियानजू के साथ क्या होगा, क्या वो पकड़ा जाएगा या फिर नहीं। अब उससे इतनी ज़्यादा परेशानी नहीं सही जा रही थी और वो कंपनी जाने के लिए घर से निकलती है, पर घर से निकलते पे ही उसका किडनैप हो जाता है।
दूसरी तरफ लूजियाओ नजर रखे हुआ था तियानजू के ऊपर, ऐसा करने के लिए जिया ने बोला था उसे। अब लूजियाओ जिया को कॉल लगाता है ये सारी चीजें बताने के लिए, लेकिन जिया का कॉल तो लगता ही नहीं क्योंकि उसका किडनैप हो चुका है। लेकिन thank God लूजियाओ ने जिया के फोन में ट्रैकर लगाया था, वो उसे ट्रैक करते हुए उन किडनैपर्स के अड्डे तक पहुंच जाता है और फिर एक हीरो की तरह उन गुंडों से फाइट करके जिया को बचा लेता है। जिया और लूजियाओ एक दूसरे को देख ही रहे थे कि जिया की फोन पे कॉल आता है। बेचारी अभी एक सदमे से उठी थी कि उसे दूसरा सदमा मिलता है। उसके फादर की तबीयत खराब हो चुकी है। जिया घबराई हुई हॉस्पिटल पहुंचती है तो वहाँ पे मिनिस्टर अंकल उसे बताते हैं कि फादर की तबीयत अब पहले से ठीक है, लेकिन अभी भी वो कोमा में है। अब यहाँ पे जिया बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और अंकल से बोलती है कि अंकल कितना भी पैसा लगे, चाहे कितने भी लोगों को आपको हायर करना पड़े, लेकिन मेरे फादर की सिक्योरिटी को सबसे बेस्ट कर दीजिए। अब आगे जिया अपने फादर के पास बैठ के इमोशनल होती है और तियानजू के पास जाने के लिए निकलती है। अंकल आकर के उसे रोकते हैं और उसे समझाते हैं कि तुम तियानजू के पास जाते रही हो, लेकिन तुम्हारे पास कोई अभी एविडेंस नहीं है, हो सकता है कि एक नॉर्मल कार एक्सीडेंट हो। लेकिन जिया आज बहुत ही ज़्यादा गुस्से में थी और उसे तियानजू को कुछ ना कुछ करके सजा तो दिलवानी थी। वो बोलती है कि जो बाकी एविडेंस है मेरे पास, मैं उससे उसे सजा दिलवाऊंगी। अब आगे जिया उन एविडेंस को लेने के लिए घर जाने वाली थी। अंकल उससे कहते हैं कि मैं तुम्हारे साथ चलूंगा क्योंकि तुम्हारी जान भी खतरे में है, पर जिया मना कर देती है और उसके बाद लूजियाओ उसके पीछे जाता है और अंकल से कहता है मैं बॉस का ध्यान रख लूंगा। अब जब जिया और लूजियाओ घर पहुंचते हैं तो वहां पे तो घर की हालत ही बिगड़ी हुई थी, पूरे घर में ऐसे लगा था कि चोरी हुई है। अब जिया यहाँ पे आंट फैंग को ढूंढने लगती है। उसे अभी भी आंट फैंग की चिंता थी, उसे ये नहीं समझ में आ रहा था कि आंट फैंग ने ये सब कुछ किया है। अब जिया के हाथ से तो सारे एविडेंस जा चुके थे। वहीं तियानजू वो तो बहुत ही ज्यादा खुश था क्योंकि अब वो मिस्टर जियान की जगह जो लेने वाला है। वो कहते हैं जिया तो किसी काम की नहीं है, अब ये जगह तो मुझे ही मिलेगी। अब आगे घर पे जिया और लूजियाओ दोनों सामान समेट रहे थे तो लूजियाओ बोलता है बॉस मुझे लगता है कि आपके घर में कोई स्पाई था जिसने ये सारा काम किया है। अब जिया का दिमाग फिरता है कि उसके घर में आंट फैंग के अलावा और कौन रहता है। अब यही सब सोच करके जिया लूजियाओ से बोलती है तुम अपना सामान पैक करो और हम दोनों होटल में साथ में रहेंगे। लूजियाओ कुछ समझता नहीं है और ओके बोल देता है, लेकिन जब उसे रियलाइज़ होता है कि जिया ने बोला क्या है, हम लोग साथ में होटल में रहेंगे, तो वो जिया से बोलता है कि आप क्या कह रही हैं बॉस। लूजियाओ मन में सोचता है अगर वो होटल में इसके साथ रहने गया तो उसकी फेक आइडेंटिटी बाहर आ जाएगी। वहीं जिया अपनी चोट दिखा करके लूजियाओ से बोलती है तुम्हें मुझे प्रोटेक्ट करना है तो मेरे साथ रहना होगा। पर फिर लूजियाओ बोलता है बॉस हम लोग होटल में साथ में रहेंगे तो ये अच्छा नहीं होगा। जिया बोलती है तुमने सिर्फ होटल सुना, तुमने ये नहीं सुना कि तुम्हें मेरा ध्यान रखना है। पर फिर लूजियाओ बोलता है बॉस अगर हम होटल में रहेंगे तो आपकी जान को तो और भी ज़्यादा खतरा होगा क्योंकि वहाँ पे तो बहुत सारे लोग होते हैं। जिया को भी समझ में आने लगता है। लूजियाओ बोलता है मेरे पास एक प्लेस है जो सेफ है, आप चलेंगी। अब लूजियाओ जिया को उठा करके अपने घर पे ले आता है। वो जिया को घर पे ले तो आया था, लेकिन यहाँ आने के बाद उसे फर्श पे जिया की फोटो दिखाई देती है जो उसी ने कलेक्ट की थी। जिया से छुपाने के चक्कर में ही वो उस फोटो को लात मार देता है। उसके बाद ज़बरदस्ती जिया को जा करके सोफे पे बैठा देता है। उसके बाद जिया की चोट पे दवाई लगाने लगा था। जिया बोलती है थोड़ा धीरे धीरे लगाओ, दर्द हो रहा है। अब ऐसे कहने पे ही जब लूजियाओ जिया की तरफ देखता है तो उसके गले में पड़े लॉकेट पे उसकी नजर पड़ जाती है। उसे याद आता है कि उसके फादर ने सेम ऐसा ही लॉकेट लूजियाओ को भी दिया था। लूजियाओ रियलिटी में वापस आ जाता है और अभी भी वो उसकी गर्दन को घूरे जा रहा था।
जिया सोचती है कि ये एक नंबर का परवर्ट इंसान है, उसे धक्का देके वहां से जाने लगती है। लूजियाओ तो मुस्कुरा के उसे जाते हुए देख रहा था। अब रात में जिया को नींद नहीं आ रही थी क्योंकि उसे डरावने सपने आ रहे थे उस तियानजू के। दूसरी तरफ नींद तो लूजियाओ को भी नहीं आ रही थी। वो सोच रहा था कि मिस्टर जियान तो अब कोमा में चले गए हैं, तो उसके फादर का सच कौन और जानता है। उस फोटो में वो तीसरा पर्सन कौन था जिसकी फोटो वहां से फाड़ी गई है। अब जिया के बाहर आने पे लूजियाओ अपनी आंखें बंद कर लेता है, लेकिन फिर जिया आकर के बोलती है मैंने देख लिया है, तुम जग रहे हो, अब उठ के बैठो यहाँ। लूजिया जिया से बोलता है बॉस आप ज़्यादा मत सोचो और परेशान मत हो। पर फिर जिया बोलती है कि अगर तुम्हारे किसी करीबी इंसान को किसी ने चोट पहुंचाई हो तो तुम उसके साथ क्या करोगे अगर तुम्हारे पास उसके खिलाफ एविडेंस ही नहीं है। लूजिया बोलता है एविडेंस की कौन सोचेगा, मैं तो उसे सीधे मार दूंगा। पर फिर बोलता है हम ऐसा नहीं कर सकते, मैं अपने आप को बहुत स्ट्रांग बनाऊंगा और उसकी वीकनेस को ढूंढूंगा, फिर उसे इतना ज़्यादा परेशान करूंगा कि जितना दर्द उसने मुझे दिया है उससे दस गुना दर्द उसे वापस करूंगा। जिया हंस के बोलती है मैंने नहीं सोचा था कि तुम इतना अच्छा आंसर दोगे। अब लूजिया बोलता है बॉस आपके गले में जो नेकलेस है वो बहुत ज़्यादा आपके लिए कीमती लगता है। जिया बोलती है ये नेकलेस मेरे फादर और उनके दोस्त ने मिलकर डिज़ाइन किया है, लेकिन अब उनके दोस्त इस दुनिया में नहीं है, ये दोस्त कोई और थोड़ी ना है, लूजियाओ के फादर हैं। लूजियाओ बोलता है क्या हुआ उन्हें? तो जिया बताती है अंकल लू मेरे फादर के बेस्ट फ्रेंड थे, मेरे फादर आज भी उनका कैबिन संभाल के रखे हुए हैं और उनके कैबिन में किसी को भी नहीं जाने देते हैं। इवन जब हमने कंपनी चेंज की तो मेरे फादर ने उनका कैबिन अलग से बनाया और उनकी डेथ एनिवर्सरी पे हर साल वो उनके रूम में जाते हैं। अब लूजियाओ मन में सोचने लगता है शायद मिस्टर जियान वो इंसान नहीं है जिसकी वजह से उसके फादर की डेथ हुई है। लेकिन फिर वो जिया से बोलता है कि उन्हें क्या हुआ था। जिया बोलती है अंकल लू बहुत ही ज़्यादा प्रेशर लेने लगे थे। वो ये बोलती है कि मैंने अपने फादर के मुँह से ये भी सुना है जब हमारी कंपनी बनाई जा रही थी तो हमारी कंपनी काफ़ी बार बैंकरप्ट भी हुई थी। अब लूजिया बोलता है कि बॉस आप चिंता मत करो, आपके पास अभी भी मैं हूँ, मैं आपको प्रोटेक्ट कर लूंगा। अब जिया हंस के लूजियाओ का मजाक बनाने लगती है, कहती है हाँ ये छोटी सी शीप मेरा ध्यान रखेगी। अब लूजियाओ बोलता है बॉस ऐसी बात नहीं है, मेरे पास एब्स हैं और मैं आपका ध्यान अच्छे से रख सकता हूँ। जिया बोलती है तुम्हारे पास एब्स हैं तो ज़रा दिखाओ तो सही मुझे, कैसे एब्स हैं तुम्हारे। और ऐसे करते हुए ये मस्ती करने लगते हैं। नेक्स्ट मॉर्निंग लूजियाओ के फ़ोन पे कॉल आता है और उसे जिया रिसीव कर लेती है। उधर से उसकी छोटी बहन बोल रही थी। लूजियाओ जिया को अपने बारे में कुछ भी पता लगने नहीं देना चाहता था, इसलिए वो बाथरूम से आती सीधे जिया के पास जाने लगता है फ़ोन लेने के लिए। लेकिन लूजियाओ ने कपड़े नहीं पहने हुए थे और जिया उसे एक से देख करके ऑकवर्ड महसूस करने लगती है, उसे धक्का देके परवर्ट कहने लगती है। लूजियाओ उससे अपना फ़ोन वापस मांगता है। जिया लूजियाओ को उसका फ़ोन वापस कर देती है। लूजियाओ बाथरूम में जाके बात करने लगता है और जिया सोचने लगती है क्या ये इसकी गर्लफ्रेंड थी जितना उतावला हो रहा था मुझसे फ़ोन छीनने के लिए। वहीं लूजियाओ अपनी बहन से बात कर रहा था और उसे बता रहा था मुझे नहीं लगता कि मिस्टर जियान हमारे फादर की डेथ से रिलेटेड हैं, तुम ये बताओ उस फोटो में तीसरा पर्सन कौन था।
यहाँ पे उसकी बहन बताती है कि वो लीमिंग था और मैंने उसकी सारी डिटेल्स तुम्हें सेंड कर दी हैं। वो बताती है कि तुम उसके घर में आसानी से नहीं घुस पाओगे, लेकिन हर महीने वो साइकेट्रिस्ट को दिखाने के लिए जाता है। अब लू जियाओ जब बाथरूम से बाहर आता है तो जेलस जिया उससे बोलती है कि तुम्हारी गर्लफ्रेंड बुरा मान गई होगी मेरी आवाज़ सुन करके। तो लूजिया बताता है वो मेरी गर्लफ्रेंड नहीं है, वो तो सिर्फ मेरी कज़न है। अब जिया को एक फ़ोन कॉल आता है और वो वहाँ से घबरा के जाने लगती है। वहीं दूसरी तरफ इस तियानजू और इस बंदरिया को दिखाया जाता है। ये बंदरिया तियानजू से बोलती है तुमने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग में इतना जोर लगाया सिर्फ और सिर्फ जिया को उस सब्सिडरी कंपनी में ट्रांसफर करने के लिए, तुमने उसे सीधे कंपनी से निकलवाने की क्यों बात नहीं की। तियानजू बोलता है जिया अगर उस सब्सिडरी कंपनी रेनडी में जाएगी तो वो अपने आप ही इस कंपनी से निकल जाएगी, क्योंकि वो कंपनी कुछ दिन में बंद होने वाली है और उसके बाद मैं उस जिया के साथ साथ उस पूरी कंपनी को ही निकाल दूंगा काम से। फिर वहीं रूम में एंट्री हो जाती है जिया की। जिया आकर के इन लोगों से बोलती है कि तुमने मुझे सब्सिडरी कंपनी में क्यों ट्रांसफर किया है। तियानजू से शांत करा के बोलता है ये तो तुम्हारे लिए अपॉर्चुनिटी है कि तुम अपने फादर की कंपनी को सही कर पाओगी। अब जिया इस बंदरिया को देख के बोलती है कि फिर ये बंदरिया यहाँ क्या कर रही है। तियानजू बोलता है इसे भी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने बुलाया है कंपनी के डेवलपमेंट के लिए। यहाँ पे जिया बोलती है कि इसे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने कंपनी के डेवलपमेंट के लिए बुलाया है या फिर तुमने अपने लिए बुलाया है। जिया इन दोनों के ऊपर चिल्लाने लगती है और कहने लगती है कि मुझे सब पता है कि तुम लोग कैसे इंसान हो। तियानजू बोलता है तुम गलत समझ रही हो बेबी। अब जिया यहाँ से जाने लगती है और बोलते हुए जाती है कि तुम्हें वो सब कुछ मिलेगा जो तुम डिजर्व करते हो। अब जिया उस सब्सिडरी कंपनी में पहुंच जाती है जिसकी हालत कुछ ज्यादा ही बुरी थी। जिया आकर के बोलती है सारे एम्प्लॉयज कहाँ गए हैं, तो उसे पता चलता है कि सारे के सारे एम्प्लॉयज छुट्टी पे गए हैं। खैर अब जिया अपने कैबिन में जाकर के काम करने लगती है। जिया के पास लूजिया आकर के छुट्टी मांगता है एक दिन की। जिया उसे दे देती है। उसके जाने के बाद जिया सोचने लगती है कि अगर ऐसे ही चलता रहा तो ये सब्सिडरी कंपनी बंद हो जाएगी। वहीं जिया के कैबिन के बाहर दो लोग ये बात कर रहे थे कि अब तो ये कंपनी बंद होने वाली है, हमें दूसरी कंपनी में जॉब ढूंढ लेनी चाहिए। तो जिया बाहर आकर के इनकी बातें सुनने लगती है। एक बोलता है कि मैंने तो ऑलरेडी जॉब ढूंढ ली है। जिया पीछे से बोलती है कि तो कौन सी कंपनी में मिली है तुम्हें नई जॉब। दोनों लोग जिया को देख करके डर जाते हैं और जिया भी अपनी बातों से इन्हें गिल्टी महसूस कराने लगती है। उसके बाद जिया इनसे एग्जीबिशन की तैयारी करने के लिए कहती है। तो ये लोग बताते हैं कि एग्जीबिशन में हमारी एंट्री कैंसिल कर दी गई है। आगे लू जियाओ को दिखाया जाता है जो लिविंग नाम के बंदे के डॉक्टर के क्लिनिक पे गया था, वहां जाकर के उसकी रिपोर्ट चेक करने के लिए। वहां से लू जियाओ को पता चलता है कि इस इंसान की दिमागी हालत तब से खराब हुई है जब से इसके फादर की डेथ हुई है। लू जियाओ समझ जाता है कि लीमिंग कनेक्टेड है उसके फादर की डेथ से। जियाओ को दिखाया जाता है जो कंपनी के डायरेक्टर्स में से एक डायरेक्टर के पास आई थी ये रिक्वेस्ट करने के लिए कि वो कंपनी को एग्जीबिशन में जाने दें। वहीं दूसरी तरफ लूजियाओ घर पे पहुंच गया था और उसे वहां पे कहीं भी जिया नहीं दिखती है। उसे टेंशन होने लगती है कि कहीं जिया को फिर से तो किसी ने किडनैप नहीं कर लिया है। वो अपने फोन में निकाल करके उसकी लोकेशन ट्रैक करने लगता है। वहीं दूसरी तरफ वो डायरेक्टर तो एक नंबर का ठरकी इंसान था।
वो जिया के साथ बदतमीजी करने की कोशिश करने लगता है। तो क्या अब लूजियाओ आकर के जिया को बचा लेगा और इन दोनों की कहानी आगे क्या टर्न लेने वाली है, क्योंकि इन दोनों को अब एक दूसरे के लिए फील होने लगा है। साथ ही जिया इन चीटर्स से कैसे बदला लेगी और लूजियाओ क्या उसे पता चल पाएगा कि उसकी फादर की डेथ के पीछे क्या रीजन था? ये सब कुछ जानेंगे हम इस सीरीज के नेक्स्ट पार्ट में, जो कि इसका लास्ट पार्ट भी होगा। तो तब तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दो और वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक किए बिना मत जाना। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।